तो YouTube comment section में जो कुछ क्वेश्चंस आए हुए हैं हम उस सवाल उनके सवाल का जवाब दे देते हैं। आपकी भी कोई भी सवाल हो तो बेहिचक हमसे जरूर पूछेगा, हम पूरी कोशिश करेंगे कि हम उनका जवाब आप तक पहुंचाएं। तो पहला सवाल है कि क्या IVF एक सेफ प्रोसीजर है, आ, क्या उसका कोई इफेक्ट होता है हमारे लॉन्ग टर्म हेल्थ कंडीशन पे? आ, तो इन कंटिन्यूएशन जो हम अभी बात ही कर रहे हैं, जैसे कि बेबीज को लिए हम कहते हैं कि ये प्रोसीजर एकदम सेफ है, उसी तरह मदर्स के लिए, मतलब जो महिला भी IVF करा रही हैं उनके लिए बहुत सेफ प्रोसीजर है। शॉर्ट टर्म थोड़े बहुत साइड इफेक्ट हो सकता है, पेट में थोड़ा दुखन हो, थोड़ा उल्टी जैसा स्वभाव लगे, बट उसके अलावा कोई दिक्कत लॉन्ग टर्म नहीं होती। लॉन्ग टर्म ना इसमें कोई मदर को ना बेबी को आ, कोई मेजर हेल्थ रिस्क होते हैं, तो आ, काफी सेफ होता है। आ, दूसरे एक ये अश्वरी पूछ रहे हैं कि अगर सब कुछ ठीक है एंड एम्ब्रियो इम्प्लांट नहीं हो रहा है तो क्या बॉडी रिसेप्टिव नहीं है if the lining is good, but वो फिर भी क्यों नहीं सक्सेसफुल हो पा रहा? तो ये अलग ही क्वेश्चन में ये पूछ रहे हैं कि अगर IVF हमारा फेल हो रहा है तो क्या बॉडी रिसेप्टिव नहीं है? तो देखिए यहाँ पे मैं बताना चाहूंगी कि बहुत important reason for an IVF failure, चाहे हमारे को एम्ब्रियो भ्रूण बहुत अच्छे क्यों ना लग रहे हों, 80% वो होता है एम्ब्रियो क्वालिटी है, जो इनर क्वालिटी है, जो हम शायद हर केस में परख नहीं पाते। सिर्फ 20% केसेस में हम कहते हैं कि बच्चेदानी का, मतलब यूट्रस की लाइनिंग का, एंडोमेट्रियम का, बॉडी का कोई इम्यूनोलॉजिक फैक्टर होता है, बट वो रेयरर फैक्टर्स होते हैं। बट हर पर्टिकुलर पेशेंट में ऑफकोर्स हमें इंडिविजुअलाइज तरीके से देखना पड़ता है, अपनी तरफ से कंक्लूड करना पड़ता है कि क्या कारण हो सकता है। और निर्मल ये कह रहे हैं कि what is the reason कि हमारा एक नॉर्मल टू सेंटीमीटर्स का सिस्ट दिख रहा है on day two of stimulation. So Nirmal देखिए, मैं आपको ये बताना चाहूंगी कि सिस्ट uh, जो हैं वो किसी भी महिला की लाइफ में आते जाते रहते हैं। It is normal कि हमारे कभी-कभी सिस्ट दिख जाएं अगर वो नॉर्मल सिंपल सिस्ट या हेमरेजिक सिस्ट है। ज्यादा बड़ा क्वेश्चन ये है कि अगर हम IVF या कोई स्टिमुलेशन स्टार्ट करना चाह रहे हैं तो क्या हम उस सिस्ट को इग्नोर कर सकते हैं या हमारे को उसको ध्यान में रखते हुए शायद कभी-कभी पोस्टपोन भी करना पड़े। तो अगेन उसके लिए आपके सारे क्लिनिकल पैरामीटर्स को ध्यान में रखना पड़ता है। लॉट ऑफ टाइम्स हम ई टू ईस्ट्राडायल प्रोजेस्ट्रॉन के ब्लड टेस्ट करते हैं और ये देखते हैं कि ये सिस्ट हार्मोन सिक्रीटिंग तो नहीं है। अगर ये हार्मोन सिक्रीटिंग है तो डेफिनेटली स्टिमुलेशन उस साइकिल में नहीं स्टार्ट किया जाता। अगर वो हार्मोन लेवल्स नॉर्मल आते हैं तो your doctor can decide कि इसके बावजूद भी हम स्टिमुलेशन कर सकते हैं। फिर रितु कह रही है कि मैम मैं IVF प्रोसेस करा रही हूँ, लेकिन मेरे डॉक्टर ने डेढ़ लाख का पैकेज बताया, लेकिन उसमें इंजेक्शन का खर्चा अलग बताया। अब हम पिकअप तक मेरा टोटल खर्चा ढाई लाख पहुंच चुका है।
सॉरी, ये मेरे को क्वेश्चन समझ नहीं आया, बट uh, देखिए यूजुअली डेढ़ से दो लाख का IVF का खर्चा आता है, तो अगर uh, ये ज़्यादा हो रहा है तो आपको अपने डॉक्टर से मेरे हिसाब से डिस्कस करना चाहिए। एक ओवरऑल IVF का खर्चा डेढ़ से दो लाख के बीच में आता है। ठीक है, thank you. तो आपके भी अगर एज I said कोई भी सवाल हो तो आप हमसे ज़रूर पूछ सकते हैं और आप comments section में अपने uh, कोई भी विचार हैं उसको हमको मेंशन कर सकते हैं। Thank you.